आप सभी को पता होगा इस बार होली 9 और 10 मार्च को है। होली रंगों का त्यौहार है और बहुत ही धूमधाम से मनाया जाता है। इसमें रंगों की मस्ती के साथ पकवानों की खुशबू होती है, लेकिन त्यौहार की मस्ती में हम कई बार सेहत को अनदेखा कर देते हैं। होली के रंगों से भी हमें बहुत सावधानी रखनी चाहिए। आइए आपको बताते हैं जिन्हें ध्यान में रखकर आप सुरक्षित होली मना सकते हैं। हाथों पर वैसलीन लगाकर शैम्पू से हाथ धोएं। रंग छुड़ाने के लिए आप ठंडे पानी का इस्तेमाल करें। नाखूनों से रंग छुड़ाने के लिए नेल्स पर अमचूर पाउडर डालकर टूथब्रश से रगड़ें। बेसन में नींबू और दूध मिलाकर उसका पेस्ट बनाकर अपनी त्वचा पर लगाएं। लगभग 15 से 20 मिनट तक इस पेस्ट को त्वचा पर लगा रहने दें और फिर गुनगुने पानी से मुंह हाथ धो लें। खीरे का रस निकालकर इसमें थोड़ा सा गुलाब जल और एक चम्मच सिरका मिला लें। अब इसे अच्छी तरह से मिलाकर पेस्ट तैयार करें और चेहरे को इससे साफ करें। आपको चेहरे पर लगे सारे दाग धब्बे दूर हो जाएंगे और त्वचा खिली खिली हो जाएगी। हाथों का रंग छुड़ाने में विनेगर की हेल्प भी ले सकते हैं। फिंगर बॉल में विनेगर के साथ थोड़ा पानी मिलाएं और इसमें 10 मिनट तक हाथ डालकर रखें। रंग कम न होने पर इस प्रक्रिया को दोहरा सकती हैं। मूली का रस निकालकर उसमें दूध, बेसन का या मैदा मिलाकर पेस्ट बनाएं और उसे चेहरे पर कुछ देर लगा रहने दें। इसके बाद चेहरा साफ कर लें। ऐसा करने से भी चेहरा साफ हो जाता है। अगर आपकी त्वचा पर ज़्यादा गहरा रंग लग गया है तो दो चम्मच जिंक ऑक्साइड और दो चम्मच अरंडी का तेल मिलाकर लेप तैयार करें और इसे चेहरे पर लगाएं। अब स्पंज से हल्के हाथों से रगड़कर चेहरा धो लें और 20-25 मिनट बाद साबुन लगाकर चेहरा धोएं। आपकी त्वचा का रंग उतर जाएगा। जौ का आटा और बादाम का तेल मिलाकर मिश्रण तैयार कर लें। अब इस मिश्रण को त्वचा पर लगाकर रंग को साफ करें। ये स्क्रब की तरह भी कार्य करेगा और रंग छुड़ाने में भी मददगार होगा।
Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.